हेलो व्यूअर्स, आज हम सीखेंगे कैसे हम SAP Business One में AR Down Payment Invoice के डॉक्यूमेंट के थ्रू किसी भी कस्टमर से advance पेमेंट को कैसे प्रोसेस करते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले एक Sale Order फीड करते हैं, ऐड करते हैं। सेल्स AR पे क्लिक करते हैं, Sale Order पे क्लिक करते हैं, एक कस्टमर को सिलेक्ट कर लेते हैं, अर्थ शेकर को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम एक आइटम सेलेक्ट कर लेते हैं, 100 आइटम करते हैं और अपनी प्राइस 500 रहने देते हैं। Delivery डेट करंट सिस्टम की डेट दे देते हैं, ये जो आपकी एक्चुअल होगी आप दे सकते हैं। और इस डॉक्यूमेंट को अब हम ऐड करते हैं। व्यूअर्स, अभी हमारा Sale Order ऐड हो गया है। अब इसकी बेस पे हम AR Down Payment Invoice का डॉक्यूमेंट ऐड करते हैं। इसको क्लोज करते हैं। ये है AR Down Payment Invoice, इस पर क्लिक करते हैं। ये हमारे पास विंडो ओपन हो गई है। उसी कस्टमर को हम फिर सेलेक्ट करते हैं। कॉपी फ्रॉम पे Sale Order जो भी हमने फीड किया था वो ऐड किया था उसको सिलेक्ट करते हैं। ड्रॉ ऑल डाटा, इधर हम इधर हम एग्जाम टैक्स कर देते हैं और ले व्यूअर्स, अब सारा डाटा हमारा Sale Order का हमारी AR Down Payment की विंडो पे फैच हो गया है। अब हमने अब हमारी कस्टमर के साथ जो सेटलमेंट है, कितनी परसेंटेज का हम advance रिसीव करने जा रहे हैं, उस परसेंटेज को या अमाउंट को अब हमने इस डॉक्यूमेंट में ऐड करना है। उसके लिए हमारे पास ये फील्ड है। SAP में आप परसेंटेज भी लिख सकते हैं और अमाउंट ऑटो कैलकुलेट हो जाएगी, और आप अमाउंट भी लिख सकते हैं और परसेंटेज ऑटो कैलकुलेट हो जाएगी। अभी मैं 50% की advance पेमेंट के साथ प्रोसीड करता हूँ। ये आपकी सेटलमेंट कैसी है कस्टमर के साथ, ये उस पर डिपेंड करता है। 10 भी हो सकती है, 20 भी हो सकती है। इस डॉक्यूमेंट को ऐड करते हैं। व्यूअर्स, हमारा डॉक्यूमेंट ऐड हो गया है। लास्ट रिकॉर्ड पे जाके राइट क्लिक करते हैं और जर्नल एंट्री देखते हैं। व्यूअर्स, 25,000 का Receivable जनरेट हो गया है और 25,000 का ही एक पार्किंग अकाउंट जनरेट हो गया है, डाउन payments रिसीव्ड। ये पार्किंग अकाउंट हमारा AR Invoice पे जाके सेटल्ड हो जाएगा।
इसको क्लोज करते हैं। अब AR Down Payment Invoice के थ्रू जो हमने ऐड किया डॉक्यूमेंट, अब हम उसकी incoming Payment को रिसीव करते हैं। banking पे, फिर incoming Payment पे क्लिक करते हैं, फिर रिसीट पे क्लिक करते हैं। उसी कस्टमर को हम फिर से सेलेक्ट कर लेंगे। ये 25,000 की अभी हमने जो डॉक्यूमेंट ऐड किया था उसकी ये 25,000 को रिसीव करते हैं। पेमेंट मीन्स पे क्लिक करते हैं। Banktransfer के लिए इधर अपना बैंक बता देते हैं कि बैंक की सिलेक्शन होगी। इधर आप सिस्टम की करंट डेट दे दें, कोई भी नंबर दे दें, रेफरेंस नंबर जो बैंक का होगा, और इधर कंट्रोल बी प्रेस करेंगे तो पिछली विंडो में जो आपकी सिलेक्शन हुई थी वो अमाउंट इधर फैच हो जाएगी। टैब प्रेस करते हैं और ओके, इस डॉक्यूमेंट को ऐड करते हैं। व्यूअर्स, अब हमारा वो AR Down Payment Invoice के थ्रू जो पेमेंट थी वो भी हमने कर दी। लॉस्ट रिकॉर्ड पे क्लिक करते हैं और जर्नल एंट्री देखते हैं। अब 25,000 से हमारा बैंक डेबिट हो गया और 25,000 जो वो हमने Receivable जनरेट किए थे वो हमारे क्रेडिट हो गए हैं। अब इसी की हम Delivery भी करते हैं, इसी ऑर्डर की हम Delivery करते हैं। ये कस्टमर को सिलेक्ट कर लेते हैं, कॉपी फ्रॉम Sale Order करते हैं। ये हमारा Sale Order था। ड्रॉ ऑल डाटा फिनिश। इधर से टैक्स को हम एग्जेम्प्ट कर देते हैं और Delivery के डॉक्यूमेंट को अब हम ऐड कर देते हैं। ये हमारा Delivery का डॉक्यूमेंट भी ऐड हो गया है। अब इसकी बेस पे हम AR Invoice ऐड करते हैं। AR Invoice पे क्लिक करते हैं, फिर उसी कस्टमर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और कॉपी फ्रॉम में हम सेलेक्ट करेंगे अभी हमने जो Delivery का डॉक्यूमेंट ऐड किया था उसको। ड्रॉ ऑल डाटा। व्यूअर्स, अब AR Invoice पे मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो हमारा पार्किंग अकाउंट जनरेट हुआ था AR Down Payment Invoice पे 25,000 का, वो अब इधर सेटल्ड होगा। वो आप इधर देख सकते हैं, टोटल डाउन पेमेंट 25,000, हमारी Invoice की अमाउंट फिफ्टी, 50,000 है, लेकिन ये 25,000 हमें बता रहा है कि इस Invoice के अगेंस्ट फिफ्टी थाउजेंड की Invoice के अगेंस्ट हम twenty five thousand already receive कर चुके हैं, जो कि हमने जनरेट किया था AR down payment invoice के थ्रू, वो ऑलरेडी हम रिसीव कर चुके हैं। अब सिंपली इस डॉक्यूमेंट को हम ऐड करते हैं और अब हमारे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के फर्दर Receivable जनरेट हो जाएंगे। ऐड करते हैं इस डॉक्यूमेंट को। व्यूअर्स, अब हमारा डॉक्यूमेंट भी ऐड हो गया है। इस पर राइट क्लिक करते हैं और जर्नल एंट्री देखते हैं। व्यूअर्स, ये देखें हमारा अब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के फर्दर Receivable जनरेट हो गए हैं और डाउन पेमेंट रिसीव जो कि हमारी AR down payment invoice के में क्रेडिट हुआ था वो इधर अब आके सेटल्ड हो गया है। ये पार्किंग अकाउंट हमारा ख़त्म हो गया और ये हमारी सेल्स की एंट्री फिफ्टी थाउजेंड की। अब हम फर्दर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इसी कस्टमर से जो अभी Receivable हमारे जनरेट हुए हैं इसको रिसीव करते हैं। उसी तरह banking पे क्लिक करते हैं, incoming और रिसीट, उसी कस्टमर को हम फिर से सिलेक्ट कर लेंगे। ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का अभी हमने Receivable जनरेट हुए थे, इसको सिलेक्ट करते हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। उसी तरह अब हम बैंक को सिलेक्ट कर लेंगे, करंट सिस्टम दे डेट देते हैं, कोई भी रेफरेंस नंबर दे देते हैं। के बाद कंट्रोल बी प्रेस करते हैं, हमारा पिछली विंडो में जो सिलेक्ट किया हुआ डाटा था वो इधर फैच हो जाएगा। टैब ओके, और ये हमारा डॉक्यूमेंट ऐड करते हैं। ने व्यूअर्स, हमने अब रिसीव भी कर ली जो हमारे रिमेनिंग Receivable जनरेट हुए थे। लास्ट रिकॉर्ड करते हैं, जर्नल एंट्री व्यू करते हैं। ने व्यूअर्स, रिसीवेबल्स क्रेडिट हो गए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से, हमारा बैंक हो गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से डेबिट हो गया बैंक हमारा। Thank you so much viewers. अब हम इजीली अंडरस्टैंड कर चुके हैं कैसे हमारा AR down payment invoice का प्रोसेस होते हैं, कैसे प्रोसेस होता है document. Thank you so much viewers. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक शेयर कर दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।